को dear students स्वागत आपका make it easy case platform पे बच्चो आज का अचे क्वेस्ट है वो बहुत ही सामदार क्वेस्ट है आपके पास ठीक है चले देखते हैं क्या है क्वेस्टन है यह जो क्वेस्टन है यह importance थोड़ा बढ़ जाती है, ठीक है, देखते है क्या है, in compression test, इन compression test की बात कर रहा है, compression test, ठीक है, in compression test, the cast iron specimen would, cast iron की बात कर रहा है, आप जानते है, cast iron एक क्या है, brittle material है, ठीक है, तो यह बोल रहा है, किस तरह का behavior so करेगा, the fracture along at right angles to the axis of specimen, fracture along the axis of load, would not fracture, fracture along an oblique plane, ठीक है, चले, definitely यह हम सब जानती है, कि जो brittle material होते है, they are strong in compression but weak in tension, ठीक है, tactile material are strong in tension but weak in compression, यह तो हम सब जानती है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, चले आते हैं, यह है बटा failure का, जो plane के लिए diagram में आपके लिए लाए हो, ठीक है, this is the brittle material में, इस तरह का आपका failure होता है, ठीक है, यह आपका load लग रहा है यहां से, ठीक है, और यह failure plane जो आपको यहां से दिख रहा होगा, this is your failure plane, ठीक है, यह आपका failure plane है बटतों, इसको cleavage line भी कहते हैं, और इसको cleavage failure भी कहते हैं, कि जो brittle material में, under compression, compression test में, जो brittle material में failure होता है, उसको क्या कहते हैं, तो उसका नाम है cleavage failure भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, cleavage failure, ठीक है, यह fracture, cleavage fracture, ठीक है, this is, क्या है, under increasing compression, the section will be, will fail as soon, जैसे यहाँ पर दिखा रहा है, ऐसा आपका fail होगा, this is brittle material, ठीक है, brittle material का, आपका, मतलब, आप देख सकते हैं, कि चु लोड की direction है, direction of load से, क्या है, 45 degree पे, लोड की direction से, 45 degree पे, आपका fail हो रहा है, clear है, इसको दूसरे pen से दिखा देते हैं, आपको, यह आपकी direction में load है बच्चों, और यह आपका यह angle है, जिस पे यह plane है, ठीक है, this angle is 45 degree, clear है, अब बात आती है, कि भाया, अगर हमारे पास ductile material है, उस case में, आपका किस तरह से failure होना जाए, ductile material में जब compression test होता है, बच्चों, तो इसमें क्या है, जैसे आप compress करते हैं, तो क्योंकि, इसमें क्या है, इसमें ductile क्या होते है, ductile आप क्या है, deform कर सकते हैं, अच्छा का सा, तो यह क्या होता है, इसमें इस तरह का shape आपका बनना सुरू हो जाता है, और इस तरह से बनना सुरू होता पहले इस तरह से यहां से मतलब अंदर से बशा निकलना maintenance, मतलब भार की तरह आपाना सुरू हो जाता है, thieves in the same test will squeeze out, out, हो रहा है ठीक है एस सोन एंड सपोर्ट एड सपोर्ट एंक्रीजिंग लोड तो कोई दिक्कत नहीं अब यह स्कूज आउट हो रहा है ठीक है इसको कहते हम अब थोड़ा और लोड बढ़ाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का सेक्षिन दिखना सुरू हो जाएगा जब आप लोड थोड़ा और बढ़ाएंगे बच्चों तो आपको कुछ सेक्षन सेम सेक्षन आपको कुछ इस तरह से दिखना सुरू हो जाएगा ठीक है मतलब अब बहुत ज्यादा बल्जिंग हो चुकी है बल्जिंग मतलब यहां से मटरल पूरा बहार इस तरफ आ चुका है इसको कहते हैं बल्जिंग कहते हैं इसको कहलते हैं बल्जिंग ठीक है बल्जिंग इसको कहते हैं कि बल्जिंग हो गई है इसमें मटरियल ठीक है तो डक्टाइल मटरियल इस तरह का आपका बेहिवियर सो करता है जैसे टेंसन टेस्ट में क्या होता है नेकिंग होता है मत ग्राइब ज्यादा नहीं होते हैं, ठीक है, ताफ जितना इसने load सहा सहा उसके बाद ये क्या हुआ, फ्रैक्चर हो गए along 45 degree, ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें, तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे आपका, यह लोड की direction है, अगर आप लोड की direction देख पा रह ने और यह किसमें ductile में और brittle में आपका 45 डिग्री पे डिखे अब आप बात आते हैं यह आपके टक्ति यह आपके failure तेस्ट में यह आपके डेख सकते हैं इसमें direction देख सकते हैं कि this is tensile test यह आपका specimen था आपने एक specimen एक किसी particular material तो ऐसा फेल वा फिर दूसरे material का ऐसा हुआ तीस रखा यह इस तरह का जो failure आपका होता है इसको आपका होता है इसको आपका ब्रिटल fracture ठीक है मतलब ब्रिटल material में जो fracture होता है वो क्या होता है 90 degree पे होता है from the क्या है line of action of load load की जो line of action है उससे 90 degree के plane पे फ्रेक्चर होता है brittle material में ठीक है और वही brittle material आपने देखा कि compression में क्या हो रहा है 45 degree पे clear है तो मतलब brittle material compression में 45 degree के plane पे फेल होगा और tension में 90 degree के plane पे फेल होगा अब देखें ductile का यह एक ductile material this one is a ductile material यह आपकी line of action है और यह आपका plane of filler है जो कि आपका 45 degree पे ठीक है similarly यहां पे line of action है this is your plane of filler जो कि आपका 45 degree होता है definitely यह ऐसे अलग-अलग इसले आ रहे है क्योंकि यह जो है this is simply a ductile fracture but this is completely ductile fracture ठीक है तो थोड़ा सा अंतर है the degree of ductileness is more in this मतलब यह material जादा बहुत जादा ductile होगा तब आपको यह नोग दिखेंगी ठीक है और यह सब मैंने आपको बताया था यह ब्रिटल fracture में था आपका इस तरह से ठीक है और यह जो है इस तरह से यहाँ पर कापाइंट कोन भी आपका बनता है जो कि आपका ductile fracture बे बनता है ठीक है तो आपने यहाँ पर क्या देखा कि ब्रिटल मट्यरियल जो था उसमें आपका 90 डिगरी पे हुआ और ductile material में कितना हुआ 45 डिगरी पे आप देख सकते हो कि जो चीजेशा आपने देखिए कि वहाँ ductile material 45 पे फेल पे फेल हो रहा था यहाँ 90 पे फेल हो रहा है ठेक है वहाँ ब्रिटल माटिरियल 90 पर फेल हो ठा Tuesday हुए कि चैसे इसका मतलप अपन्प्रेसर टेस्ट और टेंषिन टेस्ट में दोनों में बिल्कुल अप्ोजिट फिनममेन हो रहे हैं मतले प्लीट-अफेक्श testimony इसको कैसे खरें इसको समरैस करेंगे बच्छो देखिए इसको कुछ इस तरह से समराइज करेंगे ठीक है यह हमने बोला कि material कौन सा है ठीक है material कौन सा है यहां हमने बोला कि tensile test tensile test ठीक है यहां हमने बोला compression test ठीक है tensile test compression test यहां पर failure plane हम बताएंगे यहां पर ठीक है failure plane कौन सा है सबसे पहले हम बात करते है ductile की ductile में आप जानते हैं cup and cone fraction होता है ठीक है tensile test में तो क्या है 45 जो angle होगा आपका वो क्या होगा 45 degree ठीक है और क्या होगा 45 degree होगा वहीं अगर brittle की बात करेंगे तो brittle में क्या था आपका brittle में आपका 90 degree ठीक है जो क्या हमने अभी यहां पर देखे यह brittle था जिसमें क्या है 90 degree है this is one is 90 degree and यह ductile था आपका जिसमें 45 degree clear अब हमने एक चीज कहीं क्या कहीं हमने यह कहा कि यहां बिल्कुल opposite होगा मामला अपोजिट क्या होगा अगर एक 45 है डक्टाइल माटिरियल में फेलियर प्लेन अगर टेंजल टेस्ट में 45 degree है तो compression test में होगा एंगल 90 degree ठीक है अगर brittle material टेंजल टेस्ट में 90 degree पे फेल हो रहा है तो compression में वो 45 degree पे फेल होगा बस इतने मतलब आप किसी एक को याद रखिए आपको दूसरा याद रखने की जरत नहीं जस्ट आपको अपोजिट करना है चले आते हैं आप और जिनल आपके question पे जो आपका question था cast iron एक brittle material है compression test हो रहा है आपको मैंने बताया कि compression test अगर होता है तो क्या है cleavage fracture बनता है 45 degree के angle पे brittle material में ठीक है तो fracture along right angle नहीं right angle है नहीं है fracture along axis of load नहीं है axis of load के along तो कभी भी नहीं होता है ठीक है would not fracture बिल्कुल गलत fracture तो होगा भाई fracture along an oblique plane बिल्कुल सही अब आप कहेंगे sir आपने 45 degree बोला है यह oblique plane बोल रहा है actually 45 degree is an oblique plane oblique plane का मतलब होता है other than 90 other than than 90 degree पे जो load of line of action से 90 degree पे जो plane होगा उसके अलावा जो भी plane आपके पास है they those plane are called oblique plane ठीक है oblique angle आपने सुना होगा जो angle other than 90 degree वो oblique angle होते हैं इसलिए क्योंकि 45 degree पे फेल हो रहा है तो this is an oblique plane clear है इस तरह से आपका answer हो जाएगा ठीक है तो चले बच्चों महासा करता हो आपका बिल्कूल concept इसका पूरा clear हो गए होगा और जब भी question में जो भी आएगा tensile test, comprehensive test or brittle ductile जो भी आपके पास आएगा बिल्कुल आप बेहिचक बिना किसी दिक्कत के इसको टिक कर पाएंगे ठीक है तो चले बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें comment करें शेयर करें और अगर आप हमारी चनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जार करें और बेल आकन दबाना ना भूले ता कि हमारी हर इंपोर्टेंट वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक्यी सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो